Hello student, S N Professional Classes से मैं हेमंत गुप्ता आज आपके लिए लेके आऊँ बेटा आपका BCom 6th semester का accounting for managers का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का संकलन। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, on break even point contribution will be equal to. क्या कह रहा है कि ब्रेक इवन पॉइंट पर अंशदान बराबर होता है, किसके बराबर होता है? फिक्स्ड कॉस्ट के, वेरिएबल कॉस्ट के, प्रॉफिट के या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट ध्यान रखेंगे ब्रेक इवन पॉइंट होता क्या है। ब्रेक इवन वो पॉइंट है जहां पर ना तो प्रॉफिट होता है और ना ही लॉस होता है, यानी कि एट पार जो टोटल कॉस्ट है उसके बराबर होता है, टोटल रिवेन्यू जो है टोटल कॉस्ट के बराबर होता है। इसलिए ये ध्यान रखेंगे ब्रेक इवन पॉइंट। अब हमारे से पूछा गया है इसके अंदर ब्रेक इवन पॉइंट पे कंट्रीब्यूशन जो है किसके बराबर होता है। कंट्रीब्यूशन कैसे कैलकुलेट करते हैं बेटा? सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट जो है वो हमारा कंट्रीब्यूशन कहलाता है। और कंट्रीब्यूशन जो है किसके बराबर हो, कंट्रीब्यूशन में क्या शामिल होता है? फिक्स्ड कॉस्ट प्लस प्रॉफिट। अब यहाँ पर बात की जा रही है आपसे ब्रेक इवन पॉइंट की, तो ब्रेक इवन पॉइंट पर कंट्रीब्यूशन जो है किसके बराबर होता है? यह फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर होता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है फर्स्ट ऑप्शन नंबर ए, स्थिर लागत के बराबर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, what is cash payment to employee. कर्मचारियों को नकद भुगतान क्या कहलाएगा? इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी या फाइनेंशियल एक्टिविटी या उपरोक्त सभी। तो ध्यान रखेंगे कर्मचारियों को नकद भुगतान जो है हमारा ऑपरेटिंग एक्टिविटी कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है बेटा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है हमारा, क्या कह रहा है? If the current ratio is four ratio one and the amount of current liability is eight thousand, what will be the amount of current assets. यदि चालू अनुपात चार अनुपात एक है और चालू दायित्व की राशि आठ हज़ार रुपये है तो चालू संपत्ति की राशि क्या होगी? बेटा करंट रेशो का फॉर्मूला क्या होता है? करंट रेशो बराबर होता है current assets upon current liabilities के। अब हमारे को क्वेश्चन में यहाँ पर वैल्यू दी हुई है, चालू अनुपात कितना है चार और करंट एसेट्स कितनी दी गई है हमारे को, करंट एसेट के बारे में हमारे से पूछा गया है और डिवाइड बाई करंट लायबिलिटी कितनी की है आठ हज़ार रुपये की।
बीच में इक्वल टू का निशान है, बेस वन करके क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से हमारी जो कैलकुलेट होके करंट एसेट की वैल्यू निकल के आएगी four thousand, four into eight thousand यानी कि thirty two thousand. Option number A इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, बत्तीस हज़ार। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए बेटा अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Gross working capital is equal to, सकल कार्यशील पूंजी किसके बराबर होती है? टोटल एसेट्स के, टोटल लायबिलिटी के, टोटल करंट एसेट्स के, टोटल करंट लायबिलिटी के। तो ध्यान रखेंगे बेटा, gross working capital total current assets को हम सकल कार्यशील पूंजी कहते हैं, कुल चालू संपत्ति को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। जबकि वर्किंग कैपिटल की अगर बात करें, केवल कार्यशील पूंजी किसके बराबर होती है, तो कार्यशील पूंजी होती है total current assets minus total current liability के इक्वल। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, cash flow statement can be prepared as per, क्या कह रहा है, रोकड़ प्रवाह विवरण किसके अनुसार तैयार किया जा सकता है? कॉमन साइज मेथड के अनुसार, प्रोजेक्शन मेथड के अनुसार, डायरेक्ट मेथड या नन ऑफ the above. तो ध्यान रखेंगे बेटा, कैश फ्लो स्टेटमेंट को दो तरीके से तैयार किया जा सकता है, एक डायरेक्ट मेथड और एक इनडायरेक्ट मेथड। यहाँ पे क्वेश्चन में आपको उसमें से एक ऑप्शन दिया है डायरेक्ट मेथड, तो यही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक cash flow statement does not shows, रोकड़ प्रवाह विवरण नहीं दिखाता है। रोकड़ प्रवाह विवरण किसे नहीं दिखाता है? दिए गए ऑप्शन है purchase of machine, increase in working capital, whether credit limit is breached और whether a new loan is availed. क्या कह रहा है, रोकड़ प्रवाह विवरण किसे नहीं दिखाता है? मशीन की खरीद को, कार्यशील पूंजी में वृद्धि को, क्या क्रेडिट सीमा का उल्लंघन हुआ है इसको, या क्या नया ऋण लिया गया है। तो ध्यान रखेंगे रोकड़ प्रवाह विवरण जो है ऑप्शन नंबर सी, क्या क्रेडिट सीमा का उल्लंघन हुआ है इसको नहीं दर्शाता है, बाकी लेन देन को यह दर्शाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बेटा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कथन एक क्या कह रहा है? कथन एक कह रहा है बैलेंस शीट और आय विवरण तैयार होने के बाद ही रोकड़ प्रवाह विवरण तैयार किया जा सकता है। और दूसरा विवरण है क्या, आय विवरण बैलेंस शीट और रोकड़ प्रवाह विवरण से पहले तैयार किया जाता है। सही विकल्प चुनकर हमारे को बताना है। तो बेटा ध्यान रखेंगे यह दोनों ही कथन बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। क्या है, कैश फ्लो स्टेटमेंट को बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट बनाने के बाद तैयार किया जाता है, जबकि इनकम स्टेटमेंट जो है वो बैलेंस शीट और कैश फ्लो स्टेटमेंट से पहले तैयार की जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which costing method is more suitable for decision making. निर्णय लेने के लिए कौन सी लागत निर्धारण विधि अधिक उपयुक्त मानी जाती है? दिए गए ऑप्शन है आपके पास, नंबर वन मानक लागत, फिर सीमांत लागत, ए और बी दोनों, या इनमें से कोई भी नहीं। तो मार्जिनल कॉस्टिंग बेस्ट मानी जाती है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सीमांत लागत। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which is called period cost, अवधि लागत किसे कहते हैं? बेटा फिक्स्ड कॉस्ट, स्थिर लागत को हम अवधि लागत बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, contribution margin is equal to, अभी आपको बताया हमने बेटा <coughs> कंट्रीब्यूशन मार्जिन किसके बराबर, अंशदान मार्जिन किसके बराबर होता है? तो ध्यान रखेंगे बेटा, कंट्रीब्यूशन जो है margin sales minus variable cost के बराबर होता है। इसको हम दूसरे तरीके से भी डिनोट करते हैं, फिक्स्ड कॉस्ट प्लस प्रॉफिट या फिक्स्ड कॉस्ट माइनस लॉस के। तो इस क्वेश्चन में जो दिए गए ऑप्शन है वो उसके अकॉर्डिंगली इसका ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारा, break even point is the point at which, break even point वह बिंदु है जिस पर टोटल रिवेन्यू टोटल कॉस्ट के बराबर होता है, बिल्कुल ठीक है, और कंट्रीब्यूशन जो है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर होता है, अर्थात ये दोनों ही पॉइंट बिल्कुल ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, which of the following will be uses of funds, निम्नलिखित में से कौन सा धन का उपयोग है? ऑप्शन दिए गए हैं, right of the goodwill, goodwill को अपलिखित करना, sales of goods in cash, नकद में माल की बिक्री, थर्ड है रिफंड ऑफ इनकम टैक्स, आयकर का रिफंड, और पेमेंट ऑफ डिविडेंड, लाभांश का भुगतान। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है payment of dividend, option number D इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न जानते हैं। तो बेटा नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, the term management accounting was first used in the year, प्रबंध लेखांकन शब्द का प्रयोग पहली बार किस वर्ष में किया गया था?
उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ पचास में। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उन्नीस सौ पचास में, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा most important question, who is the writer of the books entitled financial and operating ratios in management. Financial and operating ratios in management नामक पुस्तक के लेखक कौन है? J Beatty, Robert and Anthony Bostock या जेम्स एच ब्लिस। तो इस बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है जेम्स एच ब्लिस। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बेटा, accounting for managers कहो या Management Accounting कहो, बात एक ही है, सिलेबस एक ही है। तो बेटा आपने यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे द्वारा अपलोड किए गए Management Accounting के paper with solution plus extra bite, जैसा कि ये हर बार हम लेकर आते हैं, प्लस Management Accounting के अदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अगर आपने नहीं देखा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के उनको ज़रूर चेक कर ले, क्योंकि वहाँ पर हमने वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन अपलोड किए हुए हैं इस सब्जेक्ट के जो बार-बार रिपीट होते हैं। कई बार डायरेक्ट वैल्यू और कई बार क्वेश्चन सेम है, लैंग्वेज सेम है, बस वैल्यू चेंज की हुई होती है। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारे चैनल पर Management Accounting के जो क्वेश्चन हमने अपलोड किए हुए हैं, जो solved paper अपलोड किया हुआ है, उनको एग्जाम में जाने से पहले ज़रूर कंसीडर कर ले अपनी बेटर प्रिपरेशन के लिए। इसी प्रकार के अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल के साथ जुड़े। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye student and best of luck for your examination.